आइए अभ्यास करते हैं। सो, आज का फर्स्ट वर्ड है खिचड़ी। खिचड़ी को इंग्लिश में कहते हैं पॉरिज। पॉरिज मतलब खिचड़ी। नेक्स्ट है रोटी। रोटी को हम इंग्लिश में कहते हैं टॉर्टिला। टॉर्टिला मतलब रोटी। नेक्स्ट है चावल। चावल को हम इंग्लिश में कहते हैं राइस। राइस मतलब चावल। अगला है अनाज। अनाज को हम इंग्लिश में कहते हैं सेरियल। दूध को इंग्लिश में मिल्क कहते हैं। मिल्क। अगला है मक्खन। मक्खन को हम इंग्लिश में बटर बोलते हैं। बटर मतलब मक्खन। नेक्स्ट है दही। जो दही आप देख रहे हैं, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं योगर्ट। योगर्ट मतलब दही। नेक्स्ट है सिकी हुई ब्रेड। जो सिकी ब्रेड आप देख रहे हैं, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं टोस्ट। टोस्ट मतलब सिकी ब्रेड। और अगला है पनीर। पनीर को हम इंग्लिश में कहते हैं चीज़। चीज़ मतलब पनीर। और रायता को इंग्लिश में मिक्स्ड कर्ड बोलते हैं। मिक्स्ड कर्ड मतलब रायता। नेक्स्ट है पापड़। ये पापड़ जो आप देख रहे हैं, इसे इंग्लिश में कहा जाता है वेफर। वेफर मतलब पापड़। अगला है पाव। पाव को इंग्लिश में लोफ बोलते हैं। लोफ मीन्स पाव। नींबू पानी को इंग्लिश में लेमोनेड कहते हैं। लेमोनेड मतलब नींबू पानी। और शीतल पेय को इंग्लिश में सॉफ्ट ड्रिंक बोलते हैं। सॉफ्ट ड्रिंक मतलब शीतल पेय। और मुर्गे को इंग्लिश में चिकन बोलते हैं। चिकन मतलब मुर्गा। भुने हुए मुर्गे को इंग्लिश में कहते हैं रोस्टेड चिकन। रोस्टेड चिकन मतलब भुना हुआ मुर्गा। नेक्स्ट है अंडा। ये जो अंडा आप देख रहे हैं, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं एग। और उबले अंडे को इंग्लिश में कहा जाता है बॉइल्ड एग। बॉइल्ड एग। तला हुआ अंडे को इंग्लिश में बोला जाता है फ्राइड एग। फ्राइड एग। और ये जो जर्दी आप देख रहे हैं, इसे इंग्लिश में कहा जाता है योक। योक मतलब जर्दी। और अंडे की सफ़ेदी को इंग्लिश में कहते हैं एग वाइट। एग वाइट। और अंडे की भुर्जी को इंग्लिश में बोलते हैं scrambled egg. Scrambled egg. Next है छाना। छाने को हम इंग्लिश में कहते हैं कॉटेज चीज़। कॉटेज चीज़ मतलब छाना।
नेक्स्ट है सॉस। ये सॉस जो आप देख रहे हैं, इसे english में कहा जाता है सॉसेज। सॉसेज मतलब सॉस। और समुद्री भोजन को english में कहा जाता है सी फूड। सी फूड मतलब समुद्री भोजन। अगला है मछली। मछली को english में बोलते हैं फिश। फिश मतलब मछली। और मछली के टुकड़े को english में बोला जाता है स्टीक। स्टीक मतलब मछली का टुकड़ा। और सुअर के मांस को english में बोला जाता है बेकन। बेकन मतलब सुअर का मांस। नेक्स्ट है खट्टी मलाई। ये जो खट्टी मलाई आप देख रहे हैं, इसे english में बोला जाता है सॉर क्रीम। सॉर क्रीम मतलब खट्टी मलाई। और लघु गोला पट्टी को english में बगेट बोलते हैं। बगेट मतलब लघु गोला पट्टी। So that's it today's video. हमें comments section में इन दोनों के आंसर लिखकर बताइए और ये video आपको कैसा लगा अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और इस video को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और मैं मिलती हूँ आपसे एक नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। So please like, subscribe and share.